नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि 29, 30 और 31 दिसंबर 2021 मिलेगी सबसे बड़ी गुड न्यूज। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए इस दिसंबर के महीने के अंतिम तीन दिन और साल के अंतिम दिन यानी कि 29, 30 और 31 दिसंबर 2021 तक का समय यानी ये तीन दिन कैसा रहने वाला है। इन तीन दिनों में कौन सी बड़ी कामयाबी मिथुन राशि के जातकों आपको मिलने जा रही है, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो यदि आप मिथुन राशि के जातक हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही खास रहने वाली है। चलिए सबसे पहले दिन की शुरुआत कर लेते हैं मिथुन राशि के जातकों। तो देखिए, दिन की शुरुआत होगी पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि से और अंत त्रयोदशी तिथि से होगी और चंद्रमा तुला राशि वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे, यानी कि आपके पंचम भाव पे मिथुन राशि के जातकों और आपके छठे भाव पे गोचर करेंगे, दो भाव सक्रिय रहेंगे और सूर्यदेव धनु राशि पे रहेंगे इन तीन दिनों में। और यहाँ पर देखा जाए तो शनिदेव आपके अष्टम भाव मकर राशि में रहेंगे और आपके भाग्य भाव पे देवगुरु बृहस्पति रहेंगे। राहु आपके बारहवें भाव पे वृषभ राशि में, केतु छठे भाव पे रहेंगे वृश्चिक राशि में और बुधादित्य राजयोग का निर्माण होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि शुक्र ग्रह यहाँ पर वक्री स्थिति में आ जाएंगे, 30 दिसंबर को वक्री होने जा रहे हैं। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे मिथुन राशि के जातकों की आपके लिए 29, 30 और 31 दिसंबर 2021 तक का समय कैसा रहेगा, किस प्रकार से इन तीन दिनों में आपको सबसे बड़ी गुड न्यूज मिलने जा रही है, क्योंकि ये साल के अंतिम तीन दिन रहेंगे और इस दिसंबर के महीने के अंतिम तीन दिन ये 29, 30 और 31 दिसंबर यानी ये तीन दिन रहने वाले हैं, इसलिए ये बहुत ही खास रहने वाला है, क्योंकि इस साल के अंतिम और फिर इसके बाद नए साल की शुरुआत हो जाएगी। तो इन तीन दिनों में कौन सी बड़ी गुड न्यूज आपको मिलने जा रही है, आपके करियर, बिजनेस, व्यापार, प्रेम संबंध, दाम्पत्य जीवन, एजुकेशन, लाइफ, स्वास्थ्य सभी क्षेत्रों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मिथुन राशि के जातकों की आपका करियर और बिजनेस, व्यापार, कारोबार कैसा रहेगा इन तीन दिनों में। तो देखिए, इन तीन दिनों में आपको बिजनेस व्यापार में बड़ी गुड न्यूज प्राप्त होगी, कोई महत्वपूर्ण डील मिलने जा रही है और इस डील के मिलने से, इस डील के फाइनल होने से मिथुन राशि के जातकों आपके बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत रहेगी, धन आएगा, इनकम के स्रोत बढ़ेंगे, नए नए स्रोत आएंगे आपके पास, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी और वित्तीय मामलों में सुधार होगा। साथ ही बैंकिंग के क्षेत्र से आपको कोई बड़ी गुड न्यूज लोन के रूप में मिलेगी। इस लोन के मंजूर होने से मिथुन राशि के जातकों आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। और इस समय देखिए, आप अपने घर परिवार के लिए भी ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे, घर परिवार के साथ मिल बैठ के अपने बिजनेस व्यापार पर ध्यान देंगे और इसमें रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा इन तीन दिनों में। साथ ही साझेदारी में अगर कारोबार करते हैं, बिजनेस व्यापार करते हैं तो लाभ होगा। हालांकि इस समय देखिए, अपने शत्रु विरोधियों से थोड़ी सी सावधानी रखें, लेकिन ऋण कर्जों से मुक्ति मिलेगी आपको। ऋण कर्ज चुकाते नजर आएंगे क्योंकि ये साल के अंतिम दिन तीन दिन रहेंगे और कोशिश करेंगे कि आप सभी के ऋण कर्ज उतार दें और आपने अगर किसी को उधार कर्जा दिया है या फिर आपने ऋण कर्ज दे रखा है, किसी को पैसा या कहीं फंसा हुआ है, रुका हुआ है, तो निश्चित तौर पे कहा जाए तो मिथुन राशि के को वह पैसा वापस मिलता हुआ नजर आएगा। आपकी जो आपके जो प्रयास होंगे वो कामयाबी दिलाएंगे और करियर में उच्च पद की नौकरी, प्रमोशन के योग बनेंगे, सैलरी में वृद्धि होगी। साथ ही साथ बड़े अधिकारियों से संबंध बेहतर होंगे, बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकता है जॉब के लिए। तो मिथुन राशि के आपको करियर में भी सुधार हो रहा है, करियर में बड़ी गुड न्यूज आपको प्रमोशन के रूप में मिलेगी, बड़ी नौकरी लग सकती है। और अगर आपने पहले से अप्लाई किया हुआ है तो निश्चित तौर पे आपकी अप्लाई इस बार यानी कि आपको गुड न्यूज नौकरी के रूप में गुड न्यूज जरूर मिलेगी। साथ ही पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। परिवार में इसलिए भी वातावरण अच्छा रहेगा क्योंकि देखिए आपके घर में कोई शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रम हो सकते हैं। अविवाहित जातकों के नए प्रस्ताव आएंगे शादी विवाह के लिए। और मिथुन राशि के जातकों दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ, संतान की प्राप्ति, संतान के रूप में गुड न्यूज प्राप्त होगी, संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की कामयाबी और उनके तरक्की से मन प्रसन्न रहेगा। साथ ही इनकम आय में वृद्धि होगी, बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे, प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगे, आपके लव पार्टनर आपका साथ देंगे और आपके साथ बहुत सारी खुशियां बांटते नजर आएंगे। आप उनके साथ घूमते फिरते और शॉपिंग करते नजर आएंगे, उन्हें गिफ्ट और उपहार दे सकते हैं। पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपका काफ़ी ध्यान रहेगा, फोकस बना रहेगा। पढ़ाई लिखाई पर आपका फोकस बहुत ही ज़्यादा रहेगा मिथुन राशि के जातकों। और शिक्षा के क्षेत्र में आपका ध्यान रहेगा और इसमें कंपटीशन की तैयारी में लाभ होगा। साथ ही स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। हालांकि आपको थोड़ा सा इकतीस दिसंबर के स्वास्थ्य में नरमी देखने को मिलेगी, थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाहर की चीज़ें बिल्कुल ना खाएं पिएं, बाहर की चीज़ों से परहेज करें। हालांकि ये ओवरऑल कहा जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और ये अंतिम तीन दिन जाते जाते आपको बड़ी गुड न्यूज़ दे के जा रहे हैं, संतान के रूप में, बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में, इनकम आय में वृद्धि और आपकी यात्राएं होंगी, धार्मिक यात्राएं, बिजनेस व्यापार से संबंधित यात्राएं, अपनों को साथ मिलेगा, बड़े बुजुर्गों का साथ मिलेगा, इंजॉय करते हुए नजर आएंगे। तो अगर बात करें तो देखिए कुछ उपाय करें तो और भी बेहतर होगा, जैसे कि आप गरीब निर्धन को दान कर दें, कुछ वस्त्र का दान करें, काले कपड़े में काले तिल और काली उड़द बांध के किसी गरीब निर्धन को दान कर दें तो विशेष लाभ होगा। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए ये उनतीस, तीस और इकतीस दिसंबर 2021 तक का राशिफल, यानी इन तीन दिनों का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय शनिदेव।